हेलो फ्रेंड, आप सब कैसे हैं? आप सभी को स्वागत है मेरे फूड ब्लॉग चैनल में। देखिए, आज बनाई हूँ motichur ke laddu। जो ये लड्डू की recipe ऐसी है ना फ्रेंड कि देखकर कोई भी बना सकते हैं, इतना सिंपल और आसान तरीका है। और खाने में तो सभी को motichur ke laddu अच्छी लगती है। motichur ke laddu बनाने के लिए एक कटोरी चना दाल लिए हैं। आज बेसन से नहीं, चना दाल से बनाएँगे। और दाल को तीन चार घंटा के लिए धोकर फूलने के लिए रख दिए थे। अब इसको एक मिक्सर जार में डालकर पीस लेंगे। सभी दाल हमारी पीस गई है, हल्का दरदरा ही पीसे हैं। अब एक कढ़ाई लेंगे तलने के लिए। अब उसमें तेल डालेंगे और तेल को अच्छा गर्म करेंगे। अगर इस तरीके से आप motichur ke laddu बनाएंगे ना फ्रेंड, तो बहुत जल्द और आसान तरीके से बनकर तैयार होगी। इसमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगेगी। जो कभी नहीं लड्डू बनाए ना फ्रेंड, वो भी बनाकर खा सकते हैं। ये लड्डू इतना सिंपल और आसान तरीका है। देखिए, तेल हमारी गर्म हो गई है। अब इस तरीके से फुलौड़ी के जैसा छान लेंगे। इस तरीके से हल्का सा दबाते हुए थोड़ा फैला फैला कर छान लेंगे। ज़रूरी नहीं है कि शेप में ही हो, किसी शेप में भी आप छान कर इसको तैयार कर सकते हैं, क्योंकि इसको तोड़कर पीसना ही है। लेकिन मीडियम आंच पर इसको सिझाइएगा। इसको मीडियम आंच पर ही तलिएगा, क्योंकि दाल सीझनी भी चाहिए और हल्का कड़क भी होनी चाहिए, तो वही अच्छी लड्डू बनकर तैयार होगी। इस तरीके से लटते पलटते सुनहरे होने तक तलेंगे। कल पंद्रह अगस्त है फ्रेंड, पंद्रह अगस्त पर इस तरीके से लड्डू बनाकर ज़रूर खाइए। राखी भी आ रही है तो राखी पर भी बना सकते हैं इस तरीके का लड्डू। इस राखी पर बाज़ार से बढ़िया है कि घर पर ही तैयार करिएगा मिठाई, कि बाज़ार में बहुत ही मिलावट रहती है। घर पर एकदम शुद्ध तरीके से तैयार करेंगे। देखिए, हल्का सुनहरा कलर हो गया है। अब इसको निकाल लेंगे। दाल भी अच्छी तरीके से पक गई होगी, एकदम मीडियम आंच पर ही तले हैं। इसी तरीके से सारे दाल को तल लेंगे। अगर हमारे वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आएगी फ्रेंड, तो वीडियो को लाइक करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा कि इतना आसान तरीके से सभी लोग motichur ke laddu बनाकर खाएं। कल पंद्रह अगस्त है तो सभी के घर में जलेबी चाहे लड्डू आती ही हैं, तो इस तरीके से लड्डू अगर बनाते हैं तो लड्डू इस तरीके से बनाकर खा सकते हैं। देखिए, सारे को तल लिए हैं और ठंडा भी हो गया है, तो इस तरीके से तोड़ लेंगे और तोड़ के मिक्सर जार में डालकर पीस लेंगे। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड कि आपके यहाँ पंद्रह अगस्त पर और छब्बीस जनवरी पर कुछ मीठा आता है कि नहीं। हमारे यहाँ कभी जलेबी चाहे लड्डू लेकर ज़रूर ही आते हैं पंद्रह अगस्त पर, और छब्बीस जनवरी पर भी लाते हैं। तो कल पंद्रह अगस्त है तो सोचे क्यों नहीं घर पर ही लड्डू बनाया जाए। पीसने के लिए बड़ा वाला ही जार लें, क्योंकि छोटा वाला में ज़्यादा ही बारीक हो जाएगी। और थोड़ा थोड़ा डालकर ही पीसिएगा तो अच्छी तरीके से पीस जाएगी, चलने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बड़े टुकड़े भी नहीं रहेंगे।
देखिए हल्का मोटा ही पीसे हैं कि एकदम मोतीचूर के जैसा ही लड्डू लगेगी। और थोड़ा थोड़ा डालकर ही पीसे हैं और रोक रोक कर मिक्सर चलाएँगे तो अच्छी पिसाएगी। देखिए सारे को पीस लिए हैं। उतना लड्डू बनाने के लिए साढ़े तीन सौ ग्राम चीनी लिए हैं और आधा गिलास से भी कम पानी डालेंगे। ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, आधा गिलास ही पानी डालेंगे कि चाशनी जल्द तैयार हो जाए। देखिए चाशनी में हमारी उबाल आ गई है और चाशनी को थोड़ा देर के लिए पका लेंगे। लड्डू बनाने के लिए तार वाली चाशनी नहीं बनाएँगे, क्योंकि तार वाली चाशनी अगर बनाएँगे तो लड्डू कड़क होगी। और चाशनी में आधा नींबू का रस भी डालेंगे कि चाशनी अच्छी बने। अब लड्डू में कलर आने के लिए थोड़ी सी फूड कलर डालेंगे ऑरेंज कलर की। ज़्यादा फूड कलर नहीं डालें, जितना मैं डाली हूँ उतना ही डालिएगा तो भी अच्छे कलर आ जाएँगे। और दो से तीन इलायची कूट कर डाले हैं चाशनी में ही। फ्रेश कूट कर अगर डालते हैं ना तो ज़्यादा ही स्वादिष्ट आती है, इसलिए हमेशा फ्रेश ही कूट कर डालिएगा। जलेबी की जैसा चाशनी रहता है ना, उसी तरीके से चाशनी बनाइएगा। देखिए हमारी चाशनी बनकर तैयार हो गई है। अब गैस को बंद कर देंगे और चाशनी में हल्का ठंडा होने के बाद जो पीस कर रखे थे ना तो चना दाल को उसको डाल देंगे। हमारी वीडियो आप कौन कौन सी सिटी और कौन सी जगह से देख रहे हैं फ्रेंड, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और motichur ke laddu आपको पसंद है कि नहीं, वो भी कमेंट करके बताइएगा। हमें तो लगता है सभी लोगों को motichur ke laddu ज़रूर ही पसंद होगी। सभी को डाल दिए हैं, उसमें खीरा के बीज और कुछ बादाम का कतरन डाल दिए हैं और सभी को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। देखिए सभी को अच्छी तरीके से मिक्स कर लिए हैं। अब लड्डू को इस तरीके से बांध लेंगे। इसको ठंडा होने पर भी अच्छी तरीके से बन जाएगी। ज़रूरी नहीं है कि गरम गरम में ही बांधें। और देखिए कितना बढ़िया लड्डू बनकर तैयार हुई है। एक बार ज़रूर बनाइएगा फ्रेंड इस तरीके से लड्डू, बहुत ही टेस्टी लड्डू बनकर तैयार होगी। हमें बनाकर खाकर कमेंट करके बताइएगा कि कैसी बनी है। अगर हमारी recipe थोड़ी सी भी आपको पसंद आएगी फ्रेंड तो हमारे वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा। और सारे लड्डू को इसी तरीके से बना लेंगे। अगर पंद्रह अगस्त पर नहीं बनाए तो राखी पर ज़रूर ही बनाइएगा। सारे लड्डू को इसी तरीके से बना लिए हैं। देखिए कितना बढ़िया लड्डू बनी है, देखने में ही बहुत अच्छा लग रहा है। देखिए कैमरा को जूम करके बता रही हूँ कि कितना बढ़िया लड्डू बनी है। देखते ही खाने का मन करेगा, इतना बढ़िया लड्डू बनी है।